Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से बिस्किट। और ये बिस्किट खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ बनाना भी बहुत इजी होगा। इसमें हम किसी भी प्रकार का इनो, बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसे हम सीधा गैस पर ही बनाने वाले हैं और साथ ही ये बहुत ही खस्ता होगा। ये देखिए, मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें नहीं करते हुए वीडियो शुरू करते। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हो तो इस रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक बाउल। बाउल में मैं डाल रही हूँ एक कप गेहूं का आटा। जो आटा हम घर में खाते हैं वही आटा है ये। और आधा कप मैं डाल रही हूँ सूजी। सूजी फ्रेंड्स यहाँ मैंने बिल्कुल बारीक वाली ली है। अगर आपकी बारीक ना हो तो मिक्सी में ग्राइंड कर ले। अब मैंने लिया है यहाँ पे आधा कप कोकोनट पाउडर, सूखा जो नारियल का बुरादा था वो डाला है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है बिस्किट में। और थ्री फोर्थ कप मैंने शुगर डाला है। फ्रेंड्स जो चीनी है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। हाफ टी स्पून यहाँ मैं डाल रही इलायची पाउडर और यहाँ पर मैं डालूंगी फोर टेबल स्पून घी। फ्रेंड्स घी से ये बहुत ही हेल्दी तो होगा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। आप देखो कि ये घी से ही बिस्किट जो है खस्ता हो जाएंगे और हमने जो सूजी डाली है ना उससे भी बिस्किट बहुत ही अच्छे और टेस्टी बनेंगे। और घी डालने के बाद हम इस तरह इस आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। पानी फ्रेंड्स हमें आराम आराम से डालना है। करीब हमारा यहाँ पर वन फोर्थ कप के आ, यूज़ होगा पानी, पर हम पानी को आराम आराम से डालेंगे, एक संग नहीं डालेंगे। तो बस इस तरह हमें आराम आराम से पानी डालते हुए आटे को लगा लेना है। फ्रेंड्स एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए अब हमारा आटा गूंथना शुरू हो गया है। मेरा टोटल वन फोर्थ कप के करीब पानी यूज़ हुआ है। तो बस इस तरह हम इसे आटा लगा लेंगे और लगाने के बाद फ्रेंड्स इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ऐसा हम इसलिए करेंगे, हमने सूजी डाली है तो वो भीग जाएगी। सूजी जो होती है पानी को टानती है। तो अब हमारे 10 मिनट हो गए हैं तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ। ये देखिए अब हमारा आटा जो है और भी कड़क हो जाएगा और यह आटा इसी तरह रहेगा, बहुत स्मूथ नहीं होगा। ये देखिए अब इसे हम एक बार फिर से थोड़ा ऐसे मसल लेंगे और इस तरह इसकी छोटी छोटी पेड़ियां बना लेंगे। आपको जितना बड़ा बिस्किट बनाना हो आप उस हिसाब से इसकी पेड़ियां बना सकते हो। तो बस मैं इसकी इस तरह पेड़ियां बना लूँगी।
इसमें फ्रेंड्स कम से कम तेरह से चौदह मेरे बिस्किट बने थे। आप अपने हिसाब से बना ले। आप इस तरह भी इसे बेक कर सकते हो, पर इस, ये सुंदर लगे इसके लिए मैं ऐसे थोड़े डिज़ाइन बना रही हूँ। तो मैं इस तरह चक्कू ले ली हूँ और इसे इस तरह लाइन कर रही हूँ और फिर इसे ऐसे घुमा के क्रॉस कर लूँगी। आप किसी चीज़ से इसके ऊपर इम्प्रेशंस भी दे सकते हो, उससे भी बहुत ही अच्छे डिज़ाइंस बन जाते हैं। आप अपने पसंद से कैसे भी कर सकते हो या प्लेन भी इसे बेक कर सकते हैं। और बेक करने के लिए फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी एक पैन चढ़ा रखा है गैस पे, मैं आपको दिखा दूँगी हमारे बिस्किट बनकर रेडी है। अब मैंने एक बेकिंग ऐसे ट्रे ले लिया, प्लेट ले ले, कुछ भी ले ले, उसके ऊपर मैंने बेकिंग पेपर मतलब Butter paper लगाया है। अगर आपके इस Butter paper नहीं है तो आप एक मिनट में बना सकते हो, उसकी वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। बहुत ही इजी है घर पर बनाना, एक मिनट में ही बन जाता है। अब देखिए मैंने यहाँ बेकिंग के लिए एक पैन रखा हुआ है और नमक डाल के इसको 10 मिनट के लिए पहले ही मीडियम गैस पे छोड़ दिया था ताकि ये गर्म हो जाए। अभी हमारा गर्म हो चुका है तो इसके ऊपर ये जो ट्रे हमने तैयार कर कर रखी है वो डाल देंगे और बहुत ही सावधानी से करें फ्रेंड्स, ये बहुत ही गर्म होता है। अब इसे हमें बीस मिनट के लिए बेक करना है, पर पंद्रह मिनट के बाद इसे हम एक बार चेक कर लेंगे और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ही बेक करना है। तो ये देखिए, ये हमारे ऑलरेडी बेक हो चुके हैं, मेरे करीब सत्रह मिनट के करीब लगे हैं इसमें बेक होने में। तो ये देखिए, मैं आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ। और फ्रेंड्स, जब एक बार आप इसे बनाओगे ना, उस समय थोड़ा सॉफ्ट होगा, पर थोड़ी देर बाद ही कड़क हो जाते हैं, तो सॉफ्ट को ही आप उतार ले। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताएं। रेसिपी देखने के लिए thank you.